हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि zerodha के ऊपर यदि आप watchlist आपको बनानी है तो किस तरह से आपको बनानी है, किस तरह से आपको stock इसमें ऐड करने हैं, कैसे रिमूव करने हैं और किस तरह से आपको कैटेगरी के हिसाब से जो है अपनी watchlist बनानी है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पांच इसमें डिफ़ॉल्ट watchlist होती है kite मोबाइल एप्लीकेशन में, और ये जो वर्जन है kite का वो 3.0 है। तो यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं इस तरह से आपके watchlist one two three four five इस तरह से आती है। तो यहाँ पे मैंने इनको रीनेम कर रखा है। तो रीनेम आपको किस तरह से करना है, stock के ऊपर आप ऐसे होल्ड करके रखेंगे और यहाँ पे आपको जो पेंसिल और पेन आ रहा है उस पर जो है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से इसका watchlist का नाम रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक स्टॉक्स रखा हुआ, एक नंबर वन लीडर रखे हुए जो कि अपने सेक्टर के नंबर वन लीडर stock हैं। यहाँ पे इंडाइसिस रखे हुए देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है Nifty bank, PSU bank, Nifty private bank, Nifty IT FMCG, nifty 50 और सेंसेक्स इंडेक्स जो है मैंने यहाँ पे ऐड किए हुए। वैसे ही यहाँ पे जो है आपका एएमसीज और इंश्योरेंस है, तो आपके यहाँ पे सारे एएमसी कंपनी और इंश्योरेंस कंपनी के स्टॉक्स ऐड हैं और यहाँ पे ईटीएफ हैं। जैसे आपके जो है निफ्टी ईटीएफ हो गया, निफ्टी गोल्ड हो गया, nifty 50 ईटीएफ हो गया, गोल्ड वीज हो गया, तो वो सब यहाँ पे मैंने ऐड किए हुए। तो दोस्तों जैसे आपको कोई stock add करना है तो आप क्या करेंगे, जिस watchlist के अंडर आपको इस stock को ऐड करना है वहाँ पे आपको सर्च और ऐड का यहाँ पे बटन दिखता है। जैसे आप यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो बटन दिख रहा है यहाँ पे, ये यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, आपको ऐड कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बजाज, तो बजाज कंपनी के जितने भी शेयर हैं या बजाज नाम से जितने भी शेयर हैं वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको लेफ्ट साइड पे क्या दिखेगा, एक्सचेंज, और यहाँ पे उसका नाम दिखेगा। और यहाँ पे जो है यहाँ पे प्लस का आपको एरो दिख रहा है ना, इस पर आपको प्लस कर देना तो उस watchlist के अंदर अंदर जो है ये stock आ जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एनएसई, नीचे आएंगे आप तो बीएसई, क्योंकि मैक्सिमम शेयर जो हैं आपके एनएसई और बीएसई दोनों में रजिस्टर होते हैं। जो एनएसई पे होगा तो वो सिर्फ एनएसई दिखाएगा, जो बीएसई पे ही होगा तो वो बीएसई दिखाएगा, और जो दोनों पे होगा तो वो दोनों एक्सचेंज जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं वो दिखाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कोई stock जो है रिमूव करना है तो आप उसके ऊपर ऐसे टैप कर देंगे और यहाँ पे आप देखिए दोस्तों इस तरह से आपका जो ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे जो रिमूव डिलीट का बटन है ये आप दबा देंगे तो stock जो है आपकी watchlist से जो है डिलीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो आपको यहाँ पे watchlist के सामने जो सर्च के बटन है, यहाँ पे दोस्तों देखिए आपको एक थ्री जो है आपको बार दिखते हैं। इस थ्री बार के ऊपर आप ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो है फ़िल्टर लगा सकते हैं। यहाँ पे N S E, B S E, holding, holding करेंगे आप तो दोस्तों जो stock आपने लिया होगा वहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप देखिए देखिए उसकी होल्डिंग दिखाएगी कि आप उस stock के आपके पास कितने शेयर जो हैं अभी आपने बाई करके जो है अपनी पोर्टफोलियो में रखे हुए हैं, तो वो आपको यहाँ पे दिखाएगा, यहाँ पे उसकी क्वांटिटी दिखाएगा। और इसी तरह से दोस्तों आप यहाँ से इसमें अल्फ़ाबेटिकली आप इन्हें लगा सकते हैं। आप ऐसे करेंगे तो ए बी सी इस तरह से ही आ जाएंगे। चेंज के हिसाब से लगाएंगे आप तो जितना परसेंटेज इसमें चेंजेस सबसे ऊपर और फिर मिनिमम नीचे, और आप लास्ट ट्रेडेड प्राइस का यहाँ पे फ़िल्टर लगाएंगे तो उस हिसाब से जो है ये ऊपर आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको zerodha में जो है अपनी watchlist जो है बनानी है, जिससे जो है आपको मार्केट को वॉच करने में दोस्तों बहुत ही आसानी होगा। आपके पास एक कैटेगरी होगी कि जहां आपने जो है छोटे stock एक साथ रखे हुए हैं, मार्केट लीडर आपने एक साथ रखे हुए हैं, इंडाइसिस भी आपने सारे ऐड किए हुए हैं, तो इंडाइसिस से भी पता चलता है कि कौन सा सेक्टर आज अप है, कौन सा सेक्टर आज डाउन है, कौन से सेक्टर में आज अच्छा परफॉर्मेंस है, किस सेक्टर में आज ज़्यादा बिकवाली हो रही है, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।